नमस्कार आप देख रहे हल्ला बोल आपके साथ मैं हूँ अंजरा ओमकश्यप एक मुठी चावल पर क्या मिलेगा एक जोला वोट क्योंकि यही सोचकर भारतिय जलता पार्टी ने 74 लाख किसानों के घर जाकर एक मुठी चावल लेने के अपने अंदोलन की शुरुआत की है वो इसे मिशन बंगाल यानि चुनाओं से पहले कह रहे हैं ताकि ऐसे वक्त पर किसान भी उनकी तरफ आ जाए किसानों को ये भी लगे कि देखिए उनके दर्वाजे पर बीजेपी के अध्यक्ष पहुँच रहे है ये भी लगे कि देखिए बीजेपी कैसे किसानों के घर पर हाथ फैलाई हुए पहुच रही है ताकि नए सिरे से एक संपर के कृष्टा किसान और बीजेपी का बने ताकि वो परेशानी भी जो केंद्रे में किसान अंदोलन के साथ दिल्ली में राजधानी में है उस पर भी जरा पानी पड़े और दूसरी तरफ वो चुनाओ जिसे सबसे बड़ा इंतिहान भारतिय जनता पार्टी मान रही है वो पश्चिम बंगाल की लड़ाई जिसमें अमिच्शा से लेकर बीजेपी अध्यक्ष ने पूरी ताकत जोग दी है ये गड़ है ये लड़ाई है ममता बैनर जी के खिलाफ ये लड़ाई है कैसे वर्चस्व की जहापर वामदलों को धराशाई करने बीजेपी अध्यक्ष घर घर मांग रहे हैं मुठ्थी भर चावाल भले ही दिल्ली में किसानों कांतोलक 45 दिन भी सवाब पर है लेकिछ जेपी नट्टा बंगाल के किसानों के दरपर है कारिक्रम की शुरौत हुए धान का कटोरा के नाम से मशूर बर्धमान से जेपी नट्टा ने चापर 5 किसानों के घर जाकर एक اक मुठ्थी चावल किसानों को साधने के लिए नड़्टा ने मम्ता सरकार पर निशाना साधा और कहा कि दीदी ने किसानों का हक मारा है जिन किसानों के घर नड़्टा पहुंचे उनमें से एक घर में खाना भी खाया बंगाली थाली सजी भाद के साथ दूसरे वेंजन भी परोसे गए मकसद साफ है कि किसानों के दिलों में बीजेपी के लिए घर बनाना बंगाल चुनाव से पहले बीजेपी ने एक मुठी चावल केमपेंड की शुरुवात की है पश्रिम बंगाल के 23 दिलों के 74 लाग किसानों के घर बीजेपी कारिकरता जाएंगे सभी के घर से एक एक मुठी चावल इकठा किया जाएगा ये कारिकरम 24 जनवरी तक चलेगा इसके बाद बीजेपी 25 से 30 जनवरी के बीच कम्यूनिटी कीचन के जरिये लोगों के लिए भोज का आयोजन करेगी बीजेपी के राश्री अध्याव जेपी नडड़ा इस समय पश्रिम मंगाल में जगा जगा यानि की पाँच घरों में जाकर पहले तो चावल ले रहे हैं और उसके बाद एक मुठी चावल के साथ किसानों के साथ एक साथ जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं बीजेपी ये बखु भी जानती है कि बंगाल को अगर जीतना है चोहत्तर लाग से अधिक किसानों को एक साथ लाना होगा और इन सब के बीच में जब पाटी के कारे करता और उनके खुद के आला अध्यक्ष सब एक साथ आ रहे हैं तो उस बीच में एक और जहां परची लगा रहे हैं नडड़ा ने रोडशो के जरिये भी बीजेपी की ताकत दिखाई उन्होंने कहाए कि ममता सरकार के दिन पूरे हो गए बीजेपी अध्यक्ष ने बीजेपी सरकार बनने का दावा भी ठोक दिया आज लोग बाहर सरकों पर आकर स्वागत के साथ साथ मन बना चुके हैं ममता को उखार फेकना है भारतिये जनता पार्टी को लाना है बंगाल के एक दिन के दौरे पर जेपी नडड़ा की शुरुवाद राधा गोविंद मंदिर से हुई वहां मत्ठटे का इस मौके पर कैलाश वीजेवर गिया भी साथ थे नए साल में वर्धमान से जेपी नड़ा की शुरुवाद की वज़ा है 2017 में यहां के चावल को जी आई टैक मिला था तो सबसे बड़ा सवाल कि क्या बीजेपी को बंगाल की सियासत में गुरुशिक आटैक मिल पाएगा मुठी मुठी चावल लिखठा करने से छोला भरकर वोट मिलेगा कि जितना संभव हो सके किसान तक पार्टी की बात पहुंचे और किसान की बात भी पार्टी तक कैमरा बोसन तापस बेरी के साथ मनोग्या लोईवाल कटवा आज तक आए चर्चा की शुरुवात करते हैं हमारे साथ जो खास मेहमान आज इस चर्चा में जुड़ेंगे डॉक्टर सुदान शुत्रिवेदी हमारे साथ जुड़ गए है राश्री प्रवक्ता भारतिये जरताब पार्टी के हमारे साथ शाकिर अली नेता टी-मसी के जुड़ गए है चर्चा में हमारे साथ जौक्टर विशाल मेश्रा जो की प्लिटिकल आन्डेस के तौर पर चर्चा में शामिल होंगे वो जुड़ गए है पार्था मुकर जी प्रवक्ता है पश्चिम बंगाल कॉंग्रिस के वो हमारे सा जुड़ गए जयनतों गुशाल वरिश पत्रकार हमारे साथ कुछी देर में शामिल होंगे क्यों सुजान शुत्रिवेदी जी एक मुठ्थी चावल दे दो चाहिए या फिर एक जोला वोट लग रहा है मिल जाएगा इसी बाहने अंजना जी जिसकी जैसी द्रश्टी वो ऐसा सोच रहा है एक मुठ्थी चावल एक मुठ्थी चावल नहीं है यह बताइए महात्मा गांदी ने नमक सब्टागरे कर नमक पूरी तरह बहरी हो गई थी भारती विचारों के लिए उसके लिए जन्जागरित के लिए यह स्री राम शिला पूजन किसलिए हुआ था ऐसा नहीं कि एक एक कीट के साथ सहवागिता करनी थी उस बिंदू के साथ जोड़ना था आज नट्ड़ाजी ने जो किया यह संकल्प के साथ परिवारों को जोड़ना है क्योंकि यह सरकार उसी प्रकार से वहां के बंगाली समाज के लिए उसी प्रकार से अंदेखी कर रही है जैसे कभी बृटिश सरकार या 90 मेराम मंदिर आंदोलन के समय में ताथ कालीन ॥ी सिंग और बुनाएं सिंग की यह है कि किसानों के साथ आपको एक सेकेंट सर चुनाओं के पहले किसानों के साथ एक बहुत बड़ी परिशानी का सामना दिल्ली में करना पड़ रहा है क्या यह सच नहीं है कि उसी वज़े से कुछ दिमाग लगाया गया कि कैसे बड़ा इवेंट क्रियेट किया जाए किसान आंदोलन कर रहा है तो मम्तादी की सरकार है ना चबाद यह होते हैं सोसल मीडिया में यह देखो यह यूट्यूब एप नेखो यह फोटो किसान कर रहा है ना इसलिए हम सारे किसानों के समान रूप से to Cem volunteer बों किसान जिसके पास दो मुठी अनाज नहीं है, दो दिन का अनाज नहीं है, यही कहते थे ना दो तिहाई लोगों को खाना नहीं मिलता, 80 करोड लोगों को आज भी भोजन दिया जा रहा है, उसमें 90% किसान है, भगवान की कृपा है उन किसानों पे, जो 6-6 महिने का राशन लेके बै नयाय करने का प्रियास करने है और दूसरी जो मैं इपनी बात पूरी करना चाहा रहाता है, अंजरा जी, बंगाल की संस्कृती या भारती संस्कृती, जब संकल्प करना होता, कभी पुजा में आपको ध्यान है, जो पंडित संकल्प कराते हैं, तो क्या चीज़ हाथ में द इसलिए मैं कह रहा हूँ जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी तिन तैसी जिसे वोट ही पर भरने हैं चाहे कोई बंगाल में बिनी पाकिस्तान बोल दे चाहे घुस पैठिया आ जाए चाहे रोहिंग्या आ जाए जिसको सिर्फ वोट देखना वोट देखता है जि कि आपकी नियत में ही खोटे इसलिए आपको घलत दिख रहा है दरसल वो बंगाल को एक नए रास्ते पर ले जाने के लिए सब पहल कर रहा है जैसा लग रहा है कि आज चुनाओ परचार का अंतिम दीन है जिस तरह से आज नड़ा जी ने बर्दवान में किया मुझे दिल्ली का जो बाद में आते हैं लेकिन मैं चुदानसु जी को याद दिलाना चाहता हूं कि 2018 में मध्य परदेश, 36 गर्ड, राजेस्थान, पंजाब, ये सीटे भारतिये जंता पार्टी जो हारी थी अपना इस्टेट हारे थे ये किसानों के कारण हारे थे मध्य परदेश किसानों के कारण हारे थे, 36 गर्ड किसानों के कारण हारे थे लेकिन ये दो साल में 18 से 20 और ये कैस के सुरुवात है ये लोग इस तरह से बातों को पुरानी बातों को भूला देना चाहते हैं उसका पॉलिटिकल करन करके ये लोग भूल जाए ये लोग यहां बंगाल में नडडाजी किसान के साथ में आके ये दिल्ली के जो बॉडर पर बैठे हुए किसान हैं उनको ये कुछ मेसेज देना चाहते हैं जो कुछ दिनों बाद समझ में आएगी बात कि ये बताना क्या चाहते हैं ये बताना चाहते हैं किसानों के कि हम इनके पास इनके पास किसी मंत्री या केबिनेट के किसी भी संत्री का पावर नहीं है, हिम्मत नहीं है कि वो बॉडर पर जाए और उनका दुख दुख दर्स को समझे और उनके हाल को पूछे जहाँ संतावन लोग मर गए बताइए आज दिल्ली की सरकार जहां पर बच्चे पूरे मिला संतावन लोग मरे हैं, वहाँ जाना चाहिए कि बंगाल में किसानों के घर में मुठी भर अनाज मागने के लिए आना चाहिए, अरे वहाँ देखिए जहां जहां पर लोगों को अनाज की जरुवत है, जहां पर लोगों की तिरपाल की जरुवत है, जहां लोगों की मांगने पर बंगाल में रोक तो नहीं है क्योंकि आप तो उनके आधा से जाधा रैलियू पर ही रोक लगा देते हैं बाहरी के देते हैं बीजेपी वालों को असर्दुदी नों ऐसे आपको वैसे जहर दिख रहे हैं एक लेवल प्लेइंग फील तो दीजिए या फिर खुद अन्ति मूरा है उनकी पहली लडाई आगरी और फिर लीजिए दे चुड़ाओ के तैयारी जिस दिन जीते और शिरू कर देते हैं एक तैप देच की समस्या को देखना चाहिए इनको तो सत्ता चाहिए इनको तुनिये यहां हम लोग चावल बंगाल में ममता का बनार जी फि शाकिर अली जी ने जो बोला हम अगर सिर्फ वोट के लिए सोचते हैं शाकिर अली साब तो दो हजार चौदा में सरकार बनने के बाद 15 अगस्त के दिन प्रधान मंत्री जंधन योजना और एंड की शुरुआत नहीं करते हैं अरे जस सरकार बनी थी वोट की बाद तो पास सा के वज़े से हा रहे थे जरा बगर में पार्त मुकर जी बैठे हैं कांग्रेस के पूछ लीजिए और अजना जी 2018 के चुनाओ परिणाम के बाद के अपने चैनल के वो निकाल के देखेगा कांग्रेसी चाती ठोक ठोक के करे थे राहुल गांधी जी ने हरा दिया सोनिया जी क्या बोला था कांग्रेस ने राहुल जी का वो जिरा आप वीडियो प्रिप देखिएगा एक दो तीन चाफ पांच चे साथ आट नौ दस दस दिन में अगर सारा करजा माफ नहीं हुआ तो इनको निकाल बाहर कर दोंगा क्या हुआ कर दिया सारा माफ आद तो दो साल हो इसलिए आज राजनीता राजनीत पे विश्वसनीता का संकट बन गया है जो कि आप लोग इमांदारी से किसी एक चीख लिए रहते और हम हम वो हैं जो शामा प्रसाद मुखर जी के जमाने से लेकर आज तक जिन मुद्दों को लेकर खड़े थे उनी मुद्दों को लेकर चाहे हमारी हैसियत कुछ न रही हो चाहे हमारी हैसियत मात पो रही हो चाहे आधम सत्ता में यह अंतर है क्राइसिस अफ क्रेडिबिल्टी में आज विपक्ष के पर दिए और मोदी जी के नितुर्त में भारती जनता पाटी के पर शुदान्सु भहिया इस तिक जाकिर जी तो लाइन में आप जल्दी से जवाब दीजी फिर पार्था जी के पास चलेगा। रत यांड राइन के पूर्न निर्मान करें कि यह चोट लेकर दकाई को लेकर यह लोग को लेकर अपने बारतिय जंता पार्टी बंगाल का चेहरा बनाएंगे प्लीज प्लीज आप सब्सक्राइब देखें मैं एक बात कहुंगा सहीमित बर्यादित शब्दों में बात कही जा सकती है मने बर ये तरणमूल कांग्रेस तो कांग्रेसे से निकली थी ना फिर आपने लेट से ही तो छीना था ना इसलिए हम कह रहे हैं हम तो औरिजिनल अपनी जगह पे खाड़े हैं जहां थे वहीं हैं यह तो कांग्रेस का हिस्सा थी ना उस समय बावनिया वो कांग्रेस जिसकों एलेन ऑक्टोरियम हुम ने बनाया था जो ब्रिटिस सरकार में सेकेटरी थे और ना पता हो बता दे कॉमर ने संस्थापक होता है जिन्होंने बंगाल के सपूत होकर कश्मीर में डेश की एकता के लिए दाकर अपने परण दिये तो जमीन आश्मान का अंतर है आफ की शिरूआत और हमारी शिरूआत इसलिए आपकी सोच है चाहिए अथिक है घा¿ है रिकर रिनप मून स्भी है आप प्रकर होकर मुखर होकर बात करती है सड़कों पर निकलती है अपने हवाइचपल में पैदल चलती है लोगों के बीच में इधर बीजेपी के किस तरह से ताकत जोकरी यह वो भी दिख रहा है और यह सा नहीं है कि अभी एक दो महीने से विछले एक डेर साल से उन्होंने बिस ओम जी आज देखिए बंगाल की बारे में बात हो रहा है तो मेरे ख्याल से ये बातचीत बंगाल में सिमित रहे तो अच्छा होगा नहीं तो इसका फरिसा बहुत बड़ा होता जाएगा एक तो बात है अभी तक जो बात हो रही थी साकीर आली जी से जो हमारा रिश्रा का आदमी है हमारा परोस का आदमी है और जो बीजेपी के ओर से जो बोल रहे थे बीच में हम लोगों को भी घिसिट के लाए जबकि हम अभी तक कुछ नहीं बोले बात है कि देखिए ये तो अच्छी बात है ये एक गंतांतरी गदिकार है बीजेपी का कि उनका प्रेसिड़ जी की इन लोग को भी क्या बाहर ही कहेंगे जीन लोगों ने उनको आगे बढ़ाया राजनिती में और बात है देखिए आज बीजेपी जो कर रही है ये जो जो फार्मर्स लोग के घर जाके जो खाना जो खा रहे है ये अगर चार पात साल पहले का प्रदान मंत्री जी का अगर माना जाए तो इसको क्या पॉवर्टी टूरिज्म का ये खिस्सा क्या माना जाए तो चल रहा है आज सतर लाग मुठी बर सतर लाग मुठी चाउल पॉवर्टी टूरिजम का पॉवर्टी टूरिजम नाम दे रहे हैं आपसे मेरा बात नहीं है मैंने रिफर किया प्रधान मंत्री जे का बात वह एक जमाने में राहूल गांदी जब जो एक घर में गहे थे तो उनको पॉबर्टी टूरिजम कहे तो जाई हो ठीक है बात है कि अभी जो प्रॉब्लम है बंगाल में ये एक तरह से तो जो बीजबी के प्रवक्ता है उनका ब स्वार्म बील है ये लेकर कि कोई चरचा नहीं है ये बात गलत है कि पिस्चिं बंगाल दिली से इतना दूर है आपको इतना दूर से दिखाई नहीं देगाए तलिक में पटकल案 हुरन पंजब यू पी ये सर्भाजयों के पिशक को आपको अर्म को आपका नजर के एकदम सामने है बंगाल बहुत दूर है लेकिन प्रॉब्लेम इधर भी है प्रॉब्लेम क्या है देखिए ठीक है लेकिन मानेवर मानेवर जो सवाल मैंने पूछा था उसका भी जवाब दे दीजे हाँ वाट है कि काली हम लोगों ने एक बहुत बड़ा जुल में मूर करके पैसा ले रहा है रुप्या ले रहा है यह सब एक एक करके बीजेपी में जा रहा है मतलब बीजेपी सब उनी को ले रहा है और बोल रहा है कि हम लोग क्रॉप्शन के लड़ाई करेंगे टीमसी का क्रॉप्शन के लड़ाई करेंगे कि इसको लेकर के लड़ा पर बंगाल में बैठे हुए मुझे बताईए ना सब्सक्राइब क्या स्ट्राइज है आपकी क्या मुच्छ करने वाले है हमारा जीतिन पिसाज जी इदा रहा है बांपरंट के साथ हमारा बास्ची चलना है यह हमारा गट बंदन होने बाला है आपको याद दिलाना चाहता तो मतलब PMC और BJP दोनों का खिलाब जो एक हिस्सा है बहुत बड़ा हिस्सा है अब आम उसी को ले करके आगे बढ़ेंगे यह मेरा दावा है इना ठीक है जयनतों गोशाल जयनतों गोशाल क्या ऐसा वाकई होगा जिस तरह का दावा कर रहे हैं पाता जी और साथ ही सवाल सवाल यह है कि आप अल्टिमेटली तो दूसरी पार्टी के लोगों को ले रहे हैं आप कहते हैं आप ऐसी वाशिंग मशीन हैं जिसमें सब की दुलाई हो जाएगी सारे पवित्र पावन करप्शन फ्री हो जाएंगे और फिर आप उसी से हमला बोलेंगे TMC पर अल्टिम्टलि ऑद फावन की परिएंगे अजी मैं सुन रहzy थे बहुत अच्छा लग रहा था आप इतना अचली से उंयर रिए कि आप जब थे लिए कि बीजैब्र के लिए बोल रहा है至 बीजैब्र के साथ बात करते हैं तो लगत थे थे मैं आपको बता रहा हूं सुधांशु जी जो कह रहे हैं कि यह कहना चाहिए इसलिए कह रहे हैं क्योंकि चुनाओ है तो चुनाओ के समय राजनीतिक जो है सफल राजनीतिक है सुधांशु जी बहुत अच्छा बोलते हैं राजनीति करना ही काम है लेकिन मेरा सवाल है कि अभी इस समय कॉंग्रेस जैसे आप कह रहे थे, कॉंग्रेस और लेफ्ट, पश्रिम बंगाल में मैं 35 साल मेरा अनुभव है, अभी इतना बुरी हलत, राहूल गंदी के तो बात ही छोड़ दीजिए, वो कहा है, पश्रिम बंगाल के साथ क्या संबंध है, कुछ समझ में नहीं आता है, और कॉंग्रेस और लेफ्ट के जगा, जो प्रतिपक्ष होना था, आपको ये तो मनना ही पड़ेगा कि बीजेपी हैस बीकम दा मेरा अपोजिशन, अभी बीजेपी कहां था, और आज कहां है, अगर ये देखेंगे, तो अल्रेडी बीजेपी हैस अचीव डेलाट, तीन MLA है, प्रशी मंगाल में 18 MP हुआ है, तो बीजेपी के लिए 3 से 200 सपना देखना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन बीजेपी का जो मास्टर स्टैटिजिस्ट बैटे है दिल्ली में, लेकिन जो अंजना जी आप मुझे पूछ रहे थे और जो कॉंग्रेस को भी आप बोल रहे थ है कि बीजेपी के जो स्टेट लीडर्शिप में एक बहुत बड़ा वैक्यूम है, प्रधार मंत्री नरेन मोधी लोकप्रियनेता है, इसलिए मोधी वर्सेस ममता बीजेपी का स्टैटिजी है, ये कर रहे हैं, लेकिन ना कोई चीप मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट है, अगर म आप जारकन की सोच लीजेए एक वक्त पर जब अपर बर्दास को मुख्यों लेकिन आप सोचिए, आप सोचिए, आप सोचिए, आप सोचिए, लराई हमेशा ओपोजिशन पार्टी वर्सेस मोधी होती है, राजिए, ये सब मिनिस्टर्स हैं, हम तो हम तो काएंगे सुदा आप सब्सक्राइब बनाएंगे और आप कहेंगे आप लाल किला से नरेद मोधी जी जो बोले हैं वो राजनीती नहीं है, मान रहा हूं, ठीक बात, लेकिन आपको ये भी तो मानना पड़ेगा, कि आप अभी देश में जो पिसानों हैं, उनके साथ अभी भी आप रिजॉल कर रहें अच्छी बात है लेकिन पश्चिम बंगाल के जो जनता है वह भी मुर्ख नहीं है वह भी समझते हैं कि राजनीती है अभी सवाल है क्या चूज करेंगे भाजपा और ममता वह चुनाओ के बात पता चलेगा चुनाओ अभी भी बाकी है इतना आसान नहीं है एंजल है कि यूपी में योगी आदित्तिनाथ तो बाद में मुख्यमंसी बने कोई उमी द्वार गोर्षित नहीं किया गया था उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में महत्वण राज्य में जहां बड़े बड़े चेहरे थे दिगजों के वैसे राज्य में भी चेहरा नहीं अब सवाल यह है कि जिस तरह से लड़ाई बीजेपी वर्सस टी-मसी बन रही है एक मुठी चावल से उसकी कीमत मुश्किल पड़ सकती है क्या ममता दीको देखिए अजिना जी भारतिय जन्ता पार्टी विकास की बात करती है तो ये लड़ाई बिसिकली विकासवाद वर्सिस परिवारवाद है अभी यहां पर बैठे वे टीमसी के प्रवाक्ता जी कह रहेते कि बताईए बंगाल में कितने किसानों ने सुसाइट किया है बंगाल म इनको बताना चाहूँगा आकाश बैने जी की बात कर रहे है आप एक्सिदेंटल डेथ एंड सुसाइट इन इंडिया एडी एसाई की रिपोर्ट आई है लेटेस 2019 की जिसमें साफ साफ कहा गया है कि 12665 किसानों ने आत्महत्याएं की है और अकेले पिछले साल कलकत्ता में ही 181 किसानों ने आत्महत्याएं की थी पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू अंजना जी एक मुठी चावल की बात नहीं है यहां पर एक मुठी चावल से जैसा की मानिय सुधांसु तिवेदी जी ने कहा यह जोडने की बात है यह संकल्प की बात है आपको याद हो की बात नहीं सतर लाग किसानों की बात के लिए आप पस्ची बंगाल में इन्हों ने उनको पीम किसान योजना से वंचित क्यों रखा उसकी पीछे तरग दिया रहा है कि हमारी सरकार उनको दे रही है ठीक है आपकी सरकार दे रही थी अगर पीम किसान योजना का 6,000 आपकी सर्स अपाइंट किये गए एंसी आरगी का जो रिपोर्ट है पॉलिटिकल किरिनल के मामले में जो पॉलिटिकल मर्डर हो रहे है वो कहता है लडाई एक पाती से हो सकती है वो लडाई आप जंटा पर नहीं निका सकती है शाकिर अलीजी अन्जना जी मैं जीडिए जवाब दीयए शाकिर अलीजी जून होsover गया ? अजूड गया है शाकिर अलो शाकिर अलीजी जवार जवाब दी जे वह कहा रही है आप लडाई का धुससा किसानों पर निकाला केंद्रे स्कीम का फայिदा किसानों को ना देकर देखिए हम ये किसानों को ये बोल रहे हैं पैसा देके बोट खरीदने का ये एक उल्टा रास्ता है मैंने पैसा देकर ओट खेदने की बात नहीं किये मानवर मैंने ये कहा है कि आपने 70 लाग किसानों को पीम किसान योजना से वंचित क्यों रखा आप खुसाली की बात करते हैं तो यह दिया आपकी सरकार स्कारा तो क्या उससे किसान की इस्तिती और अच्छी नहीं होती जो कि आपने 67 साम की स्टिती को बस से बत्तर बनाया रखा इसका उतर दे दिजिए झाल की प्रदानवंजी नरेंद्र मोदी ने विहार के नतीजों के बाद ही एलान कर दिया था कि अब बारी पशिम बंगाल की होगी उसके बाद सिग्रे मंत्री अमिच शाह एक के बाद एक रालिया करने के लिए वहाँ पर पहुँचे कई रोडशोस किये जमकर दहाडा ममताबान ज जी के खलाफ और जेपी नड़ा भी लगातार मूर्चा संभाले हुए हैं और अब एक मुठी चावल वाले इस आंदोलन के जरिये एक बहुत बड़े अभियान की शुरुआत में बीजेपी जुट गई है अब देखिए शाकिर अली साब उसके अद सुधानशों जी में फ प्रदर्शन बहुत बड़ी गले की हड़ी बना हुआ है अभी सरकार के लिए लेकिन जिस पिछ पर यहां कमजोर पड़ रहे हैं उसी पर वहां पर फ्रेंट फूट पर बाटिंग कर रहे हैं यह कहते हुए कि आपने केंज्रे स्कीम का लंबे वक्ता किसानों को वहां किसानों की बात बोला कि जो सेंट्रल गवर्मेंट का लब होना था उनको तो लाब हमारी गवर्मेंट नहीं पहुंचा रही है देखिए अंजना जी यहां पर यह खुल कर नहीं बोल रहा है यहां का जो लैंड लॉग का सिस्टम जो है दूसरे राज्यों से अलग है जैसे मान लेते हैं कि मेरा जमीन है मेरा तीन वीगा चार वीगा पांच वीगा दस वीगा जमीन है हमने चासियों को किसानों को फॉर्मर को दिया है कि आप यहां पर चास करो अब यह बताईए कि पैसा कौन पाएगा हम पाएंगे यह किसान पाएगा अगर यह किसान पाजाता है दो हजार उपिया फार्मर पाएंगे तो लीगली राइट तो हमारा बद्दा है तो यह पैसा यह किसको देंगे पहले यह तो ठीक करें हम यह क्या बोले थे हमारी मुक्रमंत्री बोली थी कि इस पर बैठे बैठ के पहले बात सीथ करें क्योंकि यहां पर जमीन का जो लैंड लौ जो है इसका जो समस्या है इसको समस्या को सेंटरल गौर्डमेंट को समझ ने होगा लेकिन यह लोग ना समझ के राजनीति करना सुरू कर रहा है और आप जो बोल रहा है कि यहां पर बंगाल में फरेंट पूट पर खेल रहे हैं नहीं फरेंट पूट पर खेल नहीं र आता हूँ कि आप जो है हमारे जो दिल्ली के जो किसान लोग पड़े हुए हैं आपको पता होना चाहिए कि ये कुर्दवारे ये सीक लोग कितने सेंटीमेंट में इसको ले लिए हैं आप लोग उस गहराई तक नहीं पहुच रहे हैं जो देख बहादूर का चार सुभी वर्फ मनाने जा रही है सरुमनी अकाली दल वहां पर परधान मंत्री को नियोता नहीं दिया जा रहा है इससे सरम की बात और क्या हो सकती है क्यूंकि वो लोग जीस तरह से वहां पर बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे हैं उसको आप नहीं देख कर ये बीजेपी की चिंता सराहनिय है लेकिन अभी आपको चिंता बंगाल की करनी चाहिए टीम सी की अपनी पार्टी की करनी चाहिए सदाशी तरीगे से आगे ले जाते हैं आपको लगता है कि इसके जरीए किसानों के मुद्दे पर लोगों को एक अठा करना है एक एक मुठी चावा लीजे फिर खिचड़ी पकाएंगे फिर गरीबों का और उसको तो पौवर्टी जो टूरिजम है उसका भी नाम दिया जो एक वाक्त प्रधान मंत्री ने कहा था राहुल गांदी के लिए अजना जी अभी आप मनेवर शाकिर अली जी के बयान में देखिए बंगान में तो लैंड का रूल दूसरे प्रकार का है किसान को मिल नहीं सकता कौन सा तरीका भाई कंपनी तक में शेर ओल्डर होते हैं जितने हैं उनको पाड़ तो वहां से वो चले गए दिल्ली के किसान दिल्ली के किसान से चले गए सिखों पे सिखों से चले गए गुरू तेख भादुर जी के बलिदान पे आप देखा क्या कलाकारी है क्या कारी गरी जा और अगर चले गए तो मैं इमानदारी से पूछता हूँ, गुरु देख बहादूर जी के कसर जिसने कलम करवाया था, उन मुगलों को अपनी किताबों में किसने महिमा मंदित करके रखा था, पूछेगा अप पार्तुच मुखर्जीरियों और वो कम्निस जिन्होंने बंगा आपके दिल में कुछ और रहता है, और बाहर केवल राजनीद के लिए वो लाइन टेच करते हैं, अब मैं वापस आजाता हूँ, किसान के मुद्र के उपर और पावर्टी, टूरिज्म और अंदरूनी बाहरी, ये बताईए अंजना जी, राहुल गांधी जी, सोने का चम् करने के लिए चार गाड़ियां थी, वो यदि ये कहें कि मैंने तसला उठा करें गरीब के खेत में काम किया, और उसके बाद हर चटे बईने विदेश गायब, आज भी अंतरध्यान है विगत 20 दिनों से, तो उसे कहते हैं पावर्टी टूरिज्म, ना कि वो श्री नरेंद कि देखी या सुनी नहीं, गरीबी जिया है, ये लिव गड़ीजी आएँ, जिनके साथ कमिनस्टों ने क्या किया था, उन्होंने स्वें बताया था, जब हम लोग के साथ थी, कि उन्हें मुर्त समझ कर छोड़ के चले गए थे वो दो, अगर उन्हें पता होता जिंदा है, ममता जी तो उनको मारी देते और आज वो ये होने लगा उनके राज़िवे ये सब कुछ होने लगा वो ममता जी जिन्होंने सोना चठर जी जी के उपर भाई फेक देती कि बंगला देशी जुट पारवाई ने रही है बड़ी खबर आ रही है एक सेकेंड एक सेकेंड आप रहा है कि बंगाल में सुरक्षा के महौल को खतरा है उन्होंने ये भी कहा है कि बंगाल में अलकाइदा पैल रहा है अलकाइदा जैसे अंतराष्ट्रिय आतंकी संगठन का नाम लेकर यहाँ पर धंकर जो की राज़िपाल है उन्होंने आरोप लगाया है कि बंगाल के का एक महट बन चुगा ही आपको सुनाते हैं क्या कायों डौरा कि राज्येपाल की हैसियत से मेरी सपत के अनुरूप कारिये करने के लिए यह मेरा दैतू है कि में के इंदर सरकार को राज्ये के हालाइद से अब व brilliant क्रामनो हूँ राश्ट्र पती जी को अपने एक रिपूर्ट भेजते हैं चूंकि 2021 एक अचा वर्ष है जो पस्चिम बंगाल के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वहां चुनाओ होने वाले हैं और जब 2018 के पंचाज चुनाओ की प्रश्पू में देखते हैं 2019 के लोग स्वाचुनाओ की प्रश्पू में देखते हैं और उनमें पाए जाता है कि रक्त रंजित रहे हैं नेमों के अवेलना हुई है मद आता इस्ट्रेस में रहा है तो सभी का योगदान इसमें होना चाहिए अब मेरी मानने ग्रह मंत्री जिसे क्या चर्चा हुई ये पत्रकार बंदूं को मेरे से ज़्यादा पता है उसको सारवजनिक नहीं किया जा सकता है दो हजार इक्कीस ऐसा वक्त है परजातान तरीक येग है जेमोक्रेटिक नेशन के लिए इससे बड़ा ये कोई होता नहीं है इस येग के अंदर हर माददाता को अपनी आउती देने चाहिए सुना आपने क्या है राजपाल धंकर ने जाके जी ज़रा जवाब दीजे इस पर वो कह रहा है कि आतंक का महौल हो गया है पुलिस स्यासी हो गया है अजय कि रहार है ये पूरा जो महौल इस वidence है ये क्या कहेरा है पर शिंबंग्गाल सरकार के लिए पर राजपाल का यहां पर आकर सीधे ग्रेमंत्री से यह सब कुछ कहना देखे राजपाल महुदय अगर दिये हैं अगर हम मिनिस्टर को अगर रिपोर्ट दिये हैं अलकाइदा से लेकर अगर यह अगर अलकाइदा का कोई भी वेक्ति अगर इस तरह का कोई अगर सुत्र से होगा तो इस पर चिन्तन करने की जरूरत है मैं मानता हूं जया सहा हुए कि भारत्रीय जनक्री की पर भी उगली उठती रही है कि जब जब कहीं कहीं चुना होता है जैसे दिली का चुना हुआ था लोकसभा का उसपर मैं पिज़े आता हूं अगर इस चुना praw के लिए अगर ये अलकाइदा अगर सामने में लाने की कोशिश कर रहे हैं अंजना जी तो ये बंगाल के लिए बहुत गंभीर और पस्नेचिन है लेकिन मैं चीडी सीडी इस पर नहीं बोलना चाहता हूं कि ये गवर्णर साफ को कहां से रिपोर्ट आ गया देखिए हमारे भी ह सेथे बहुत बढ़ी ताजूक की बात है और हम लोग इससे ला इल्म है है जानकारी नहीं है हो सकता है कि कुछ दिनों बाद यह लोग पाइस्टान को भी अभी तक तो देश के ग्रे मंत्री के रूप में राजनाथ सिंह इंकार करते रहें कि अंतराश्य आतंकी संगत्मों ने भारत में गण बनाया है फिर राजपाल जी को कैसे पता चल दिया और वो ग्रे मंत्री से मिलने पहुच गए अभी शाकिर अली जी ने कहा कि दीदी को इसकी जानकारी होती तो वो बता देती प्रधान मंत्री और ग्रे मंत्री को मग कि ISIS और अन्य जो संगठन है इनका भारत में प्रभाव बहुत कम है आल्मोस्ट शून्य है यनि कहता है विल्कुर वजूद नहीं तीसरी बात राजपाल को कैसे पता लगा रहे याद करिए जब UPA की सरकार थी तो राजपाल में रिपोर्ट दी थी कि कि कितने लोग कि वहां पर टेरिरिजिन के फंटामेटरिजिन के मॉड़ों से प्रणोंदाने भी बोला है तो मैं ने अगर अगर हिंदुस्तान की जमीन पर एक सेकंड सुदान्चु जी अगर हिंदुस्तान की जमीन पर अलकाइदा ने पैर रख लिये है तो यह चोटी-मोटी खबर नह नहीं चार देशों की इंटेडियेंस एजिए इस ने खत्रा बताया था जिसमें थाइटन वर्मा बंगलादेश और भारत और एक नहीं पर इसका मतलब कर राश्ट विरोधी तत्वों के लिए स्वाह सवाभावी चरण इस्थली या उनको राजनेस्टिक संदक्षन यहां मिलता रहा है इसके पहले उधारन मोजूद है अब राजयपाल के पास कोई हो सकता और बहतर उधारन हो उसका मैं प्रिवी नहीं हूँ तो मैं नहीं बहु सकता पर तुम मैंने तो पुराने वह उधारन कोट किया जो पब्लिक डोमेंड में हैं तो वो देखकर यह संदेव पर अबन यह को देखकर कोई राजयपाल की बात को हवा में नहीं उडा सकता है नहीं हवा में हम लोग नहीं बटाएंगे टीक आप आप एक सब्सक्राइब एप अब रध्या रिस्पॉन्सिस पर पहले बात दिखी यह है कि अगर यह रजपाल जी को पता है रजपाल जी बता रहा है दिल्ली में इतने राश्ट्रियों एजएंसी से पहले तो इन लोगों को पता होना चाहिए था अगर यह आलकाइदा है यह कोई छोटी मुठी बात नहीं है यह तो उल्टा गंगा यह मतलब बहती है और बात है कि देखेंगे जहीं पहले जो बात बोल रहे थे य असली बात है कि कि विश्ची मंगाल में बीजेपी का एच्वली कोई फेस नहीं जाए और आप जो जो उदारन जब दे रहे थे उस ट्रैम मोदी जी का बहुत पलना भाड़ी था अपना लेकिन उसके बाद मोदी जी फिके पड़ गए मोदी जी का अभी मोदी जी जाके हर र और बात है कि देखिए टी एमसी का जो प्रॉब्लम है टी एमसी का वेस पंगॉल में एक मतलब एक इंस्टिटूशन अलाइस किया है चुली के फीका पढ़ने की चिंता छोड़कर कॉंग्रेस कैसे गारा हो इस पर ध्यान दीजेगा तभी आगे का रास्ता आप लोगों के मैं बोलू हाँ बोले प्लीज हाँ अजणा जी मैं यह कहूंगा नमबर वान है कि गवर्नर जो रीपोर्ड देते हैं मंतली हो स्पेशल रिपोर्ड हो वो श्तेत गंवर्मेंट जो इन्फमिशन देते हैं उसके आधार पर ही देते हैं क्योंकि वो अथ्युस्रीन इसको पब्लिक ली डाइवर्ज करना यूजुली कभी गवर्नर करते नहीं थे और मुझे याद है मैंने स्टोडी किया था गोपल गांधी ने यहां आके रिपोर्ट दिया था कि West Bengal has become a sleeping dynamite और भुद्दे भटाचरिया के समय अमेरिका सेंटर में अलकाइदा का अटक हुआ था तो यह जो इशु है यह प्रस्चिम बंगाल में चुनाओं का मुद्दा नहीं है और यह सेंटर स्टेट बिल के रिजॉल्व करना है क्यूंकि यह अलकाइदा नेटवर्ट देखिए 93 मे अगया नहीं है और तीसी बात जो कांग्रेस के रहे थे भारतिय पार्टी का कुई वजूद नहीं है मानवर 2016 में आप 8.60% और पाये थे 2019 के लोग सबाव में आप सिमटका 2.18 पर रहें देखिए कैसे डाइनमाइट से लेकर अलकाइदा तक बात पहुंच गई है यह चुनावी जो अंदाज इस बार रहने वाला है उसकी बान की बस समझ लीजे